जुन्ना का जिक्र कर NSA अजीड दोवाल का बड़ा बयान कहा नेता जी सुभाश चंद्र बोस होते तो देश का बटवारा नहीं होता अजीद दोवल का बड़ा बयान बोले नेता जी ने आजादी के लिए भीक नहीं मांगी जुन्ना ने भी सुभार शंद्र बोस को नेता माना था अजीद दोवाल की बोस और विभाजन टिपनी पर कॉंप्रिस का पलतवार जैराम रमेश मुले दोवाल भी इडिस्टोरियम की जमात में हुए शामिल एनसे से पूछे चार सवाल जुनागर की घटना पर असदुद्दी नोवेसी का बयान हम पर ही जुल्म होगा हम ही जालिम कहलाएंगे हमको ही मारा जाएगा और हम पर ही मुकदमे चलाए जाएंगे यह मोदी के मन की बाद कारकरम का 102 एपिसोड आज पहली बार तैस समय से पहली होगा प्रसारट तीसरे रई बार को ही प्रसारट हो रहा है एपिसोड कर्शमे तूफान के बाद हालात का ग्रेह मंत्री अमिट शान अलिया जाएजा तूफान प्रभावत अलाकों का किया हवाई सर्वे अस्पताल में घायलों से की मुलाखात वेपर ज्वाई पर ग्रेह मंत्री अमिट शाह का वयार बूले 140 किलोमेटर रफ़तार का तूफान तर्ट से ठकराया कोई जानमाल का नुक्सा नहीं सुनकर संतोश होता है चमबा हत्याकान की एनाईये से जाच परड़ी बीजेपी हिमाचल प्रदेश के सभी जिलों में किया प्रदर्शन राजपाल के नाम सौफा ग्यापन चमबा में मारे गए मनोहर के परिवार ने की दोशों को फासी देनी की माग कहा कानून दोशों को सजा दे या फिर उनकी ही जान ले ले मनेपूर में मैतई समाच की महिलाओं ने किया प्रदर्शन राच में एनार्सी लागू करनी और उनने से कुकी विधाकों को योगिट हैरानी की माग मनेपूर में भीड ने खौंगमन अलाके में बीजेपी नेताओं को बनाया निशाना बीजेपी दफ्तर में की जम कर तोड़ फोर मनेपूर हिंसा पर कॉंग्रेस समें दस विपाक्षी दलों की पिया मूदी से मांग अमेरिका दौरे से पहले मुलाकात का वक्त मांगा मनेपूर हिंसा पर महाराश्र कॉंग्रेस के अध्यक्ष नाना पटोले ने पीम मोदी को घेरा कहा देश जल रहा है और प्रधान मंत्री विदेश घुबने जा रहे है फिल्म आदी पुरुष पर बूला हमला कहा भगवान राम और हनुमान की छवी को खराब करने की कोशिश हनुमान जी से बुलवाए गए बजरंग दल जैसे डालोग फिल्म आदी पुरुष पर आरजडी ने भी जताया इतराज मृत्यूंजत यवारी बोले धर्म और आस्था से खिलवार बरदाश ने एंपि में भे फिल्म आदी पुरुष पर बवाल फिल्म को बयन करने की उठी मांग हिंदूबादी नेताओं ने फिल्म को बताया सनातन सस्ट्री का अप्मान उज्चेन में भी संत्समाच में फिल्म आधिपूरुष को लेकर नारासगी कहा सनाता धर्म को मानने वालों की भामनाए हुई आहत विवादों के बीच आदिय पुरुष की बॉक्स आफिस पर बंपर शुरबात पहले दिन 140 करोड रहा वर्ल वाइड कलेक्शन नहरू मेमोरियल म्यूजियम का नाम बदले पर बूले संचिर राउत नहरू के नाम से भी बनाया जा सकता था म्यूजियम नाम बदले को बताया इतिहास बदले की साज़िश स्बी स्पी के चीफ होम प्रगाश राजवर ने बीजे पी के साथ जाने के अटकलों को किया खारच कहा राज उनीती का असली आनन्द विपक्ष में है बंगाल के कुछ बिहार में फिर केंद्रिय ग्रह राजर मंत्री डिशित प्रमानक के काफिले पर हमला टीम सी कारे करताओ पर लगाया आरू मताबै नची के शारे पर कर रही काम पंगाल में हिंसा को लेकर बीजेपी के प्रदेश अध्यष सुकांता मजूमदार ने राज़पाल सीवी आनंद बोस से मुलाकात की निशित के काफले पर हमले की जानका लिए अमेरिका में बाइडन मोदी के बुलाकात में पांच महत्वपूर मुद्धों पर होगा मंतन स्वास सिप्ट राध्योगी की नवी करणिया उरजा, शिक्षा और रक्षा पर चर्चा होने की उमीद पियमोदी के अमेरिका दौरे पर विदेश मंत्री ऐसे जईश्रंकर का बयान कुछ ही लोगों को ऐसा सम्मार मिलता है जो पियमोदी को विदेशों में मिल रहा है गोडवे ब्रजबूशर सिंग के साथ सेलफी लेने के दौरान हुआ बवाल और पत्राओ पर एक्षन पुलिस ने दो नामजद और तेरा अग्याद लोगों के खिलाफ मुकदमा दर्च गिया माफियाती गैंग के अवैद कबजे पर पीडिये की बड़ी कारवाई दो सौ बीगे से अधिक की अवैद प्लोटिंग पर चला बुल्डोजर एदरबाद में बुर्का और हिजाब को लेकर नया विवाद छात्राओं को बुर्का पहन कर कॉलेज में एक्जाम देने से रोखा गया ग्रे मंत्री महमूद अली ने कहा हमारी नीती पूरी तरह से धर्म निर्पेक्ष संभल में नमास पढ़ने पहुचे समाजवादी पाति और बीज़ेपी की कारताओं की बीच जड़ब पुलस से साथ आरुप्यों को किया गिर अफ्तार पुमई कॉंग्रेस के दफ्तर में युवा कॉंग्रेस की बैठक में जम कर चली कुर्सी युवा कॉंग्रेस अध्यक्ष कुणाल राउत के इस्तीफे की मांग को लेकर विवाद हुआ बिहार में हीट वेव से आज लोगों की मौत मौसव भाग की चुईतामनी की बाद 24 जून तक स्कूलों को बंद रखने का अधिश्ष्वारी लगी सरायवे बड़े हीट स्ट्रोक के मरीज सदर अस्पताल में 20 बेड़ का वॉर्ड तैयार किया गया गुहाटी में भारी बारिश के चलते ब्रह्मपुत्र नदी का जलसर बढ़ा असम में बाड का खत्रा शालापूर में डांस करते वक्त युवक की मौट डॉक्टर्स के मताबिक हाट अटैक से हुई मौट रूसी उक्रेण युद्ध के बीज पुतिन से मिला अफ्रीकी नेताओं का डेलिगेशन पुतिन बोले यूप्रेण को लेकर अचनात्म बाकशीत के लिए तैयार है रूसी सैनिकों के कबसे से चुड़ाए एक गाउं को युक्रेणी सैनिकों ने पत्रकारों को दिखाया रूसी गोली बारी में पूरी तरह तबाह नजर आया इलाखा साओधी अरब और इरान के भी सुधर रहे रिष्टे साथ साल बाद पहली बार तेहरान पहुंचे साओधी के विदेश मंत्री एरान के विदेश मंत्री के साथ पुलाखाद की सर्विया में हजारों लोगों ने हिंसा के विरोद में राश्वपदी के किलाफ निकाला मार्च पिछले महीने गोली बारी की दो बड़ी घटनाओं में 17 लोगों की जान रही मेकसिको में सरकार की तरफ से आईजित वॉक्सिंग लास में जुटी हजारों की भीड यवाओं को ड्रग्स और हिंसा से दूर रहने का दिया संदेश अमेरिका के डेक्सस में तूफान लाया तबाही तीन के मौत 75 से जादा लोग हुए घायल 50,000 घरों की बिजली गुल